अस्सलाम students, welcome to IT zone information. Students, आज का जो हमारा टॉपिक है वो two dimensional parity check है। इससे पहली वीडियो में हम single bit parity check के बारे में बात कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक डाल दिया है, आप पहले वो वीडियो देख लें। इस तरह आपको इस वीडियो की बहुत अच्छी समझ आ जाएगी। तो चलिए हम इसकी वर्किंग के बारे में बात करते हैं कि आया कि two dimensional parity checking में हमारा data safe and sound sender से रिसीवर की तरफ किस तरह मूव हो सकता है, हम किस तरह पैरिटी बिट इसके साथ ऐड करते हैं। तो चलिए हम इसकी वर्किंग के बारे में बात करते हैं। In two dimensional parity check data is organizes in the form of table. First point में हमें वो क्या बताते हैं कि two dimensional parity check में जो डाटा होता है वो एक टेबल की फॉर्म में ऑर्गेनाइज कर दिया जाता है। स्टूडेंट्स, जिस तरह ये एक टेबल की फॉर्म में डाटा ऑर्गेनाइज है, इस तरह जो हमने डाटा सेंडर से रिसीवर की तरफ मूव करवाना होता है उसे पहले हमने एक टेबल की फॉर्म में ऑर्गेनाइज करता करना होता है। पॉइंट नंबर टू में हमें क्या बताते हैं, bits are computed for each row. तो पॉइंट नंबर टू में हमें उन्होंने ये बताया कि हर रो में हमने बिट्स जो होती हैं वो कैलकुलेट करनी होती है कि हर रो में कितनी बिट्स हैं। देखिए one two three four five six seven eight, जो रो नंबर वन है इसमें हमारे पास एट बिट्स हैं। पॉइंट नंबर थ्री में हमें क्या बताते हैं, in this parity check a block of bits is divided into rows and redundant row of bits is added to the whole block. Students, ये देखिए पॉइंट नंबर थ्री में आपको एग्जांपल के साथ समझाता हूँ कि जब हमारा जो डाटा होता है वो एक टेबल में ऑर्गेनाइज होता हो जाता है, देन उसके बाद हमने जितनी भी बिट्स होती हैं उसे कैलकुलेट करना होता है। जिस तरह हमने रो नंबर वन की बिट्स कैलकुलेट की तो एट बिट्स हमारी रो नंबर वन थी। हमने यहाँ पर अब इवन parity check है वो लगाना है। देखें, हाँ, अब हमने करना क्या है कि जितने भी हमारी रो में नंबर ऑफ वंस है ना उसको कैलकुलेट करना है। अगर तो हमारे पास वो इवन आ जाते हैं देन हमने पैरिटी बिट वो ज़ीरो यूज़ करनी है। अगर तो नंबर ऑफ वंस हमारे पास ओड आ जाते हैं देन हमने पैरिटी बिट वन ऐड करनी है। तो हम देखते हैं कि किस तरह हमने ये वन और ज़ीरो ऐड किया पैरिटी बिट के तौर पर। देखिए पहली रो में हमने देखा जो नंबर ऑफ वंस थे वो कितने हैं, one two three four and five. तो पहली रो में हमारे पास जो नंबर ऑफ वंस थे वो ओड थे, लिहाजा इन्हें इवन बनाने के लिए हमने जो पैरिटी बिट वन ऐड की। सेकंड रो में देखते हैं one two three four and five. जो सेकंड रो थी हमारे पास, इसमें भी जो हमारे पास नंबर ऑफ वंस थे वो ओड आ रहे थे, लिहाजा इसे इवन बनाने के लिए हमने जो वन पैरिटी बिट इस्तेमाल की। रो नंबर थर्ड में देखें One two three four four ones आ रहे हैं, तो ये ऑलरेडी इवन है, तो हमने parity बिट जो है वो ज़ीरो यूज़ की। इसी तरह रो नंबर फाइव में वन टू थ्री, तो थ्री ओड नंबर है, हमारे नंबर ऑफ वंस है वो ओड आ रहे हैं, तो लिहाजा इसे इवन बनाने के लिए हमने parity बिट स्टूडेंट्स वो वन ऐड की। तो ये हमने अब चेक कर लिया रो वाइज। अब हम इसे चेक करेंगे कॉलम वाइज। तो कॉलम वाइज हम देखते हैं कि नंबर ऑफ वंस जो वो इवन आ रहे हैं या ओड आ रहे हैं। अगर इवन आ रहे हैं तो हम वन की बजाय ज़ीरो यूज़ करेंगे, अगर ओड आ रहे हैं तो हम वन ऐड करेंगे। देखिए वन टू, ये पहली हमारे कॉलम में जो ना नंबर ऑफ वंस इवन आ रहे हैं, तो हमने parity बिट ज़ीरो ऐड कर दी। कॉलम नंबर टू में देखें one two three number of ones हमारे ओड आ रहे हैं, तो हमने parity बिट वो वन ऐड की। तो स्टूडेंट्स आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि रो वाइज और कॉलम वाइज हमने parity बिट किस तरह यूज़ करती हैं, करनी होती है और हमारा जो डाटा है वो किस तरह आगे मूव कर देता है। ये एक हमारे पास टेबल बन गया, रो वाइज और कॉलम वाइज हमने parity बिट ऐड कर दी। उसके बाद हम आगे वाला पॉइंट पढ़ते हैं कि उसमें क्या कहते हैं। At the receiving end the parity bits are compared with the parity bits computed from the received data. जब यही डाटा हम सेंडर से रिसीवर की तरफ मूव करवा देते हैं तो जो हमारा रिसीवर होता है वो उसे कंप्यूट करता है आल बिट्स को कि ये नंबर ऑफ जो वंस है वो सारे ब्लॉक्स में या रो में इवन ही आ रहे हैं या किसी में ओड भी आ रहे हैं, वो सारे क्या करता है, कंपेयर करता है। जब वो ये चेक करता है तो देखता है कि सारे जो नंबर ऑफ वंस हैं ये सारे हमारे पास वो इवन आ रहे हैं। Then उसे ये पता चल जाता है कि जो डाटा सेंडर ने मेरी तरफ सेंड किया है वो बिल्कुल दुरुस्त डाटा है, वो मेरे पास बिल्कुल दुरुस्त फॉर्म में पहुंच गया है। अगर इसमें कोई भी इस तरह का रो होती या कॉलम होती जिसमें नंबर ऑफ जो वंस थे वो इवन की बजाय ओड आ जाते हैं, then उसे पता चल जा, जाना था कि इस डाटा में कोई ना कोई गलती है, कोई बिट ज़ीरो से वन में तब्दील हो गई है या वन से ज़ीरो में तब्दील हो गई है। लिहाजा उसने एक्नॉलेजमेंट के तौर पर सेंडर से दोबारा कहना था कि मेरा जो डाटा है वो दोबारा मुझे रीसेंड कर दे। तो ये थी students two dimensional parity check की थोड़ी सी वर्किंग। I hope कि आपको इसका अंदाज़ा हो गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you students.